सो, आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोगों को एक परसेंट टी से छुटकारा मिल सकता है, कैसे हम लोग ये तीस परसेंट जो हमें टैक्स देना पड़ता है फ्लैट, इससे हम बच सकते हैं, कैसे हमें सेट ऑफ का ऑप्शन मिल सकता है कि भाई हमारे जो लॉसेस होते हैं और अगर हम प्रॉफिट करते हैं तो वो उसके साथ में सेट ऑफ हो जाए। ठीक है, इसके अलावा हम बात करेंगे कि जो क्रैकन हमारी एक्सचेंज थी, आई होप आपने सुना होगा कि जो हमारी ऑफशोर एक्सचेंजेस थी नौ, उनमें एक क्रैकन भी थी जिसे हमने इंडिया से एक्सपेल किया था। अब वो जो है वो लाइसेंस ले रही है दोबारा से ट्रेडिंग का, उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद मार्केट का थोड़ा सा हाल जानेंगे और लास्ट में बाइनेंस से जुड़े जितने भी क्वेश्चन हैं आज मैंने सारे उठा लिए हैं, तो आई होप कि आज आपका जो बाइनेंस को लेके जो भी कन्फ्यूजन है वो सारा आज दूर हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको एक साइड पे लेके चलता हूँ। सो ये एक्सचेंज है, इसका नाम है पाई फोर्टी टू। होपफुली बहुत सारे लोगों ने इसका नाम सुना होगा, अगर वो रेगुलर एक्टिव हैं, दो चार दिन पहले से ही उन्होंने इसका नाम सुनना स्टार्ट कर दिया होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं बता दूं कि इन्होंने बोला है कि trade crypto perpetual future in INR. So ये दुनिया की पहली ऐसी एक्सचेंज होगी जहाँ पे आप आईएनआर में फ्यूचर ट्रेड करेंगे। इसका एक ही पॉजिटिव पार्ट मेरे को लगता है कि जब आप डॉलर में करते हो तो दिमाग में गुणा भाग करते करते ना बड़ा वो कंफ्यूजन हो जाता है कि यार कितने डॉलर में कितना ये, और जब आप आईएनआर में करते हो तो क्योंकि भाई हम उससे बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हैं तो हमें पता होता है कि किस तरीके की वहाँ पे चीज़ें चल रही हैं। अच्छा, इन्होंने अपने होम पेज पे ही एक बड़ी अच्छी चीज़ ये डाली हुई है जो हम देखेंगे। इन्होंने कहा कि unlock crypto's potential without the tax burden. इन्होंने कहा कि no one percent T D S, no thirty percent tax, उसके बाद उन्होंने कहा ten to twenty percent leverage, और उसके बाद सेट ऑफ का जो ऑप्शन है दैट इज़ देयर. अब इतनी बड़ी अनाउंसमेंट सोच के ये भी लगता है बहुत सारे लोगों के दिमाग में चल रहा होगा यार कि हम ऐसे गवर्नमेंट कह रही है कि भाई वो हमसे ये चीज़ें लेगी, एक परसेंट वो टी डी एस काटेगी ट्रांजिशन पे, थर्टी परसेंट वो टैक्स लेगी अगर हम प्रॉफिट बनाते हैं तो, है ना। सेट ऑफ का उन्होंने कोई ऑप्शन नहीं दिया है, तो फिर हम ये कैसे कर सकते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बताऊं कि ये फ्यूचर ट्रेड है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है और इसको आप ऐसे एज अ वार्निंग भी ले लें, मतलब मेरी तरफ से, जिन लोगों ने कभी फ्यूचर ट्रेड नहीं किया है तो वो प्लीज़ वो यहाँ पे आके फ्यूचर ट्रेड करने की बिल्कुल भी कोशिश ना करें। और जिन लोगों ने स्पॉट ट्रेड करा है, फ्यूचर का जिनको एक्सपीरियंस है, तो अगर वो भी करना चाहते हैं तो प्लीज़ स्टार्टिंग में लेवरेज यूज़ करने की कोशिश ना करें। और जिन्हें फ्यूचर अच्छे से आता है उनके लिए तो खैर मेरे हिसाब से कोई दिक्कत है ही नहीं। तो मैं आपको पहले ना यहाँ पे एक मोटी मोटी डिफरेंस एक मैं आपको समझाना चाहूँगा कि आखिर ऐसा क्यों हो पा रहा है यहाँ पे, क्योंकि भाई अगर ये हमसे टीडीएस नहीं लेंगे, टैक्स नहीं लेंगे तो तो दिक्कत होगी, क्योंकि गवर्नमेंट के खिलाफ थोड़ी जाएगी कोई भी एक्सचेंज, और ये तो एफआईयू रजिस्टर्ड है, है ना। तो अब यहाँ समझने वाली चीज़ ये है कि फिर हमें इसमें वो क्यों नहीं देना है। तो आप एक, एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि जब आप स्पॉट ट्रेड करते हैं, ठीक है, जब आप स्पॉट में ट्रेड करते हैं कि मानिए आपने एक चीज़ खरीदी और एक हफ्ते के लिए वो खरीदी है, तो आपको ना जब आप खरीदारी करते हैं तो उसके बदले में आपको एसेट मिलता है, ठीक है। अब वहाँ क्या है, ट्रांजिशन हुई है, आपने पैसा दिया है और आपको उसके बदले में एक एसेट मिला है। लेकिन अगर मैं बात करूँ फ्यूचर ट्रेड की, सो फ्यूचर ट्रेड में क्या होता है, आप किसी भी टोकन, कॉइन या फिर जो भी आप खरीद रहे हैं उसकी एक फ्यूचर प्राइस पे आप बिट लगा रहे हैं, मतलब आपने उसका कॉन्ट्रैक्ट खरीदा है, आपने एसेट नहीं खरीदा, आपने कॉन्ट्रैक्ट खरीदा है किसी एक डेट का कि उस दिन ये प्राइस जो है उसकी जा सकती है। तो अब उसमें क्या हुआ, उसमें कोई ट्रांजेक्शन तुम्हारी यहाँ पे हुई नहीं है, ठीक है। अब जब ट्रांजेक्शन नहीं होगी तो उस पर टीडीएस का मतलब ही नहीं बनता है ना। तो ये इस तरीके से ये काम करता है। तो यहाँ पे क्या है कि जो फ्यूचर ट्रेड्स यहाँ पे होंगी तुम्हारी, उनमें तुम्हें ना तो एक परसेंट टी डी एस देना पड़ेगा, ना थर्टी परसेंट तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा, ना ही उसके अलावा तुम्हारा जो सेट ऑफ का जो वो है प्रोविज़न वो आपको यहाँ पे मिल गया। और पॉजिटिव, अच्छा एक चीज़ और, अगर किसी को ये लग रहा है कि हमें टैक्स नहीं देना तो टैक्स तो आपको देना ही है। मतलब देखो, जब इनकम आएगी तब तो आपको टैक्स देना ही है। मतलब मानिए आपने ट्रेड कर ली, आपको जितनी पचास ट्रेड करनी थी आपने पचास ट्रेड कर ली, पर उसके बाद में जब आप पैसा निकालेंगे तो उस पर तो आपको टैक्स देना ही पड़ेगा, है ना। तो इन दी एंड जब आप पैसा निकालेंगे तो वहाँ पे आपको जो आपका स्लैब है उसके अकॉर्डिंग टैक्स जो है वो पे करना पड़ेगा। बाकी इसकी अगर बहुत डिटेल वीडियो देखनी है, कासिफ सर ने एक घंटे का एक वीडियो बना रखा है, वो इनके फाउंडर्स के साथ में, निश्चल सेठी हैं और एक जैबपे के जो फाउंडर हैं उनके साथ में बनाया है। तो आई थिंक बहुत ज़्यादा क्लियरेंस जो है वो आपको शायद वहाँ से मिल जाए। पर मैंने कहा कि एक छोटा सा मैं आपको इसका ओवरव्यू दे दूँ, क्योंकि एक घंटे का टाइम सबके पास नहीं होता। लेकिन ये रिक्वेस्ट है कि अगर कोई उसे यूज़ करना चाहता है तो जाके वो वीडियो एक बार ज़रूर देखे। और उनका खुद का भी एक जो उन्होंने साइट बना रखी है, जो उनका पेज है, वहाँ पे जाके आप क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ एक बार डिटेल वहाँ जाके पहले जाना है, उसके बाद ही उस चीज़ के अंदर आप अपना हाथ डालें। अब उसके बाद में दूसरी चीज़ है, मैं जो एक आर्टिकल की बात कर रहा था क्रैकन के बारे में। सो देखो, अभी दो दिन पहले ही की बात है जब बाइनेंस को हमारे सेंटर ने बोला कि भाई आओ हमारे एफआईयू के साथ में रजिस्टर कराओ, ठीक है, जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का जो है उसके साथ में आप कॉम्प्लियंस करो और कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे करो, ट्रेड कराओ, आप इन्वेस्ट कराओ, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं, हम अभी के लिए जो हम पे पेनल्टीज़ वगैरह हैं वो हम पे करने तैयार हैं, हम टैक्सेशन जो है वो पे करने तैयार हैं, बट अभी के लिए हम ये नहीं कर पाएंगे। जो money laundering, anti money laundering वाला जो सीन था कि इसके साथ में कॉम्प्लियंस करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, अपने उनके जो भी रीजंस रहे हों। लेकिन, लेकिन बात यह है कि क्रैकन का आज ये दिया है, इन्होंने कहा Kraken's Europe strategy advance as company secure Dutch licence. देखो अब इन्होंने नीदरलैंड के जो लोग हैं उन्हें डच बोलते हैं, वहाँ पे जो <clears throat> लोग रहते हैं, इन्होंने कहा है कि भाई इन्होंने नीदरलैंड में अभी अपनी सर्विस स्टार्ट की है वहाँ पे लाइसेंस लेके, ठीक है। और इन्होंने कहा कि इसके बाद इनका जो प्लान है यूरोप में एक्सपेंड करने का है, ये स्पेन का जो लाइसेंस है वहाँ, इटली का जो है, आयरलैंड का जो है, वहाँ के लिए भी इन्होंने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है। अब ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये जब इंडिया से एक्सपेल की गई हैं, जब हमने कहा कि भाई हमारे एफआईयू के साथ में ये रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ पे तुम काम नहीं कर सकते हो, तो ऐसा नहीं है अगर इन्हें काम नहीं करना होता, चलो ठीक है यहाँ से चले गए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं वापस क्यों नहीं आ रही हैं, पर ये लगे हैं, ये हर जगह एक्सपेंड कर रहे हैं जहाँ पे ये कर सकते हैं। अब अब एक चीज़ समझो कि वो यूरोप की दूसरी कंट्रीज़ में कर रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे उन्होंने नहीं करा। उसका एक रीज़न हो सकता है कि शायद हमारे यहाँ पे जो लिस्टिंग के कॉम्प्लिकेशंस हैं वो शायद ज़्यादा होंगे और जो और कंट्रीज़ में जहाँ पे जा रहे हैं वहाँ पे कम होंगे। तो इनका ये है कि भाई पहले उन कंट्रीज़ में कर लेते हैं जहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस कम है, उसके बाद इस कंट्री में कर लेंगे जहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा हैं। क्योंकि मेन मोटिव तो सबका अवेयरनेस और एक्सटेंड करना ही है ना, कि सब चाहते हैं भाई कि हम इस चीज़ को एक्सपेंड करें, क्योंकि पूरी दुनिया में इस चीज़ की अवेयरनेस फैल रही है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये रुके नहीं हैं, मतलब ये इंडिया से गए हैं तो ये रुके नहीं हैं, सारी जितनी भी एक्सचेंजेस हैं ये अपने पाँव हर जगह फैला रही हैं और इन्हें वो टाइम ज़्यादा दूर नहीं होगा जब इंडिया में सब चीज़ें वापस से आएंगी। I know यहाँ चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हैं क्योंकि कोई रेगुलेशन नहीं है, हमारी पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा इन्हें सपोर्ट नहीं करती, हमारी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इन्हें सपोर्ट नहीं करती है, तो it is taking some time, but ये है कि इनका वापस आना एकदम श्योर है, ठीक है। तो ये एक पॉजिटिव वो था, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ मैं ये शेयर कर दूँ। अब उसके बाद जो तीसरा हमारा है, अगर हम बात करें मार्केट की, तो मार्केट का तो देखो यार हम सब देख ही रहे हैं कि पिछले चार पाँच दिन से बड़ी अच्छी जंप हमें देखने को मिल रही है। लोग तो बोल रहे हैं कि अब ये सत्तर हज़ार टच कर जाएगा, साठ हज़ार टच कर जाएगा, लेकिन हम ये पॉजिटिव एक पॉसिबिलिटी हम कंसिडर करके चलेंगे कि ठीक है कोई नहीं, डिप आई तो ख़रीदारी करेंगे और अगर आगे बढ़ा तो हम तैयार हैं ही उस चीज़ के लिए। तो डीसी अपना करते रहें, ऑल्ट कॉइन्स पे नज़र रखें, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया था कि जो डोमेन डोमिनेंस है वो ऐसे ही मूव करती है। पहले bitcoin का प्राइस बढ़ता है, फिर ऑल्ट कॉइन्स का बढ़ता है, बड़े ऑल्ट कॉइन्स का, फिर छोटे ऑल्ट कॉइन्स का। बहुत ज़्यादा डीप में इन सारी चीज़ों में इसलिए नहीं जाता क्योंकि जिस दिन हमें कंफर्म होगा कि भाई हम बुल में घुस गए हैं और bitcoin जब जंप ले रहा है, तो मेरे को नहीं लगता कि आपको ये प्रीफर करने की मेरे को ज़रूरत पड़ेगी कि भाई ये वाला कॉइन खरीद लो, क्योंकि फिर उस टाइम पे किसी का फंडामेंटल अच्छा है नहीं है, किसी का टेक्निकल क्या बोल रहा है, फिर bitcoin के साथ में सब कुछ ऊपर जाता है, वहाँ फिर ये नहीं देखा जाता कि कौन सा कॉइन ऊपर जाएगा, ठीक है। बाकी अगर कुछ ऐसा स्पेसिफिक होगा किसी कॉइन के बारे में, अगर कोई ऐसा रोड मैप नया आता है या फिर कुछ आता है तो we will discuss for sure. अब हम लास्ट में आ जाते हैं अपने बाइनेंस के सवालों को लेके। यार मतलब ये सवाल ख़त्म ही नहीं होते, और इसका अब मुझे एक चीज़ समझ में आई कि मतलब जहाँ पे ऐसे ग्यारह करोड़ लोग हैं और उसमें से लगभग लगभग जो एक्टिव लोग हैं वो आधे तो वही हैं जो बेचारे बाइनेंस यूज़ कर रहे थे। तो ऑब्वियस सी बात है कि क्योंकि मैं भी यूज़ कर रहा था और मेरे को लगता है हम सारे इन्फ्लुएंसर्स के भी अगर हम बात करें तो बाइनेंस तो शायद सब यूज़ कर ही रहे थे, है ना। तो ये ऑब्वियसली एक हेडेक है। तो इसके कुछ हैं वो हम बात कर लेते हैं। सो पहला एक भाई थे पूछ रहे थे कि भैया बाइनेंस का फ्यूचर क्या होगा इंडिया में।
यार मेरे को लगता है कि अगर इंडिया आगे से बढ़ के लीड ले रहा है कि भाई तुम हमारे साथ आके काम करो, तो इससे ब्राइट तो हम क्या ही सोच सकते हैं। I know कि थोड़ा डिले हो रहा है क्योंकि उनके पास कुछ चीज़ों के जवाब नहीं है, बट फ्यूचर मेरे को लगता है कि परफेक्ट होने वाला ही है क्योंकि वो आएंगे। हाँ, पर एक चीज़ है कि शायद बाइनेंस के आने से पहले हमारे इंडियन कुछ एक्सचेंजेस हैं जो इस तरीके से एक्सपेंड कर रही हैं, इस तरीके के इम्प्रूवमेंट्स लेके आ रही हैं कि वो खुद भी ये चाहती हैं कि कल को जब बाइनेंस लौटे भी तो हमारा जो इंडियन यूज़र है वो हमारे पास ही रहे, उसे हमसे इतना लगाव हो जाए, हमसे इतना प्यार हो जाए कि हम उन्हें तरीके की फैसिलिटीज़ दे पाएँ। एक भाई हैं कह रहे हैं कि बाइनेंस ऐप चल रहा है, अब क्या करें। देखो हाँ, I know जिनके फ़ोन में बाइनेंस ऐप है ऑलरेडी तो उनका बाइनेंस ऐप चल रहा है, क्योंकि ऐप के साथ में तो मैंने एक दिन बताया था आपको, आर्टिकल था कि ऐप जिनके ऐप हैं उनके साथ तो कोई ऐसी छेड़खानी हुई नहीं है, वो तो यूज़र प्रोटेक्शन के अंडर में है तो उसका कुछ नहीं कर सकते। ऐप है, आप ऐप रखो, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसे ऑब्जर्वेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। बस कोशिश ये करना है कि वहाँ पे आप कोई ट्रांजिशन नहीं कर रहे हो, है ना, आपको ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऐप है आप फ़ोन में उसको रखो, खोलो, ऑब्जर्वेशन करो, देखो किस तरीके से रेट वेरी कर रहे हैं, क्या नया ऐड हो रहा है आपको मार्केट का, उससे हल्का सा और अंदाज़ा हो जाएगा। जिनका फंड बाइनेंस में अटक गया है वो क्या करें। यार देखो अब इसमें ना मतलब ये बहुत ही होपलेस सी सिचुएशन है, क्योंकि स्टार्टिंग से ही बोला जा रहा है कि यार जिनके फंड्स वहाँ पे हैं हटा लो हटा लो। कुछ लोगों ने हटा भी लिए, कुछ लोगों के वहाँ पे अटक गए, कुछ लोग अवेयर नहीं थे उस चीज़ से इसलिए अटक गए, ठीक है। तो अभी के लिए तो मेरे हिसाब से वेट ही कर सकते हैं। दो चार चीज़ें मैंने और भी अल्टरनेट बताया अपनी वीडियोस में, आप वो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज तो हम वेट ही कर सकते हैं। और ये है कि फंड्स आपके सेफ हैं, आज नहीं तो जब भी ये दोबारा से चीज़ें एक्टिव होंगी आपको जो आपके फंड्स हैं वो वापस मिल जाएंगे। एक भाई पूछ रहे हैं कि legal crypto exchange in India. So legal जैसा कोई नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया कि लीगल जैसा कोई नाम इन्होंने दिया नहीं है, बट इतना ज़रूर है कि एफ I you से अगर कोई चीज़ सर्टिफाइड है तो उसे आप काइंड ऑफ लीगल समझ सकते हो। सिर्फ टैग नहीं है बट उसे आप लीगल समझ सकते हो, क्योंकि जब गवर्नमेंट बोल रही है कि भाई ये वाले रूल फॉलो करो तो वो रेगुलेटरी हो गई ना। तो उस दिन मैंने आपको लिस्ट बताई थी, पूरी एक वीडियो डाल रखी है इस पर, आप वो जाके देख सकते हैं। उनमें से किसी भी एक्सचेंज को आप उठाइए और वहाँ पे आप जाके अपना दो तीन एक्सचेंज को ट्राई कीजिए पहले। ये नहीं कहूँगा किसी एक पे लग जाओ, दो तीन को ट्राई करो छोटे छोटे अमाउंट से, जहाँ आपको अच्छा लगे, जहाँ आपको मज़ा आए, वो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक भाई का सवाल है कि बाइनेंस ऐप चल रहा है, मैं बस ऑब्जर्वेशन के लिए रखा है, ट्रेड नहीं करती। मैं वेरी गुड थिंग, तो मैं वही बोल रहा हूँ कि आपको ट्रेड नहीं करनी है, मतलब आपको वहाँ पे ऐसी कोई लेन देन वाली हरकत नहीं करनी है, पर क्योंकि आपके फ़ोन में वो है, चल रहा है, तो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं and it's a good thing. आप मार्केट का हाल जान सकते हैं, क्योंकि मेरे को लगता है कि बाइनेंस पे सबसे जल्दी अपडेट्स आते हैं। एक भाई पूछ रहे हैं कि हाँ बाइनेंस पे पहले मैंने ट्रेड करा था बट कोई टीडीएस कटा नहीं है, मैंने आईटीआर भी पहले कोई ऐसा फाइल करा नहीं है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा। देखो मैं बताऊं कि ठीक है, जो ऑफशोर एक्सचेंज थी वहाँ पे टीडीएस काटने वाला कोई सीन नहीं था, बट अगर ऐसे ब्रीफ करके हम इस चीज़ को देखें थोड़ा सा तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमें टीडीएस देना होगा, है ना? ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमें टैक्स देना होगा। बट अब ये पुराना डेटा है कि भाई तुमने एक साल पहले की अगर हम बात करें कि तब वो काट ही नहीं रहे थे, तब उतना उस चीज़ पे लोड भी नहीं था। तो मेरे को लगता है आपको एक बार अपने सीए से डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि अगर छोटा मोटा कुछ अमाउंट होगा तो शायद उनके पास कोई उस चीज़ को एडजस्ट करने का तरीका हो, ठीक है? बाकी अभी तो मेरे को लगता है हमारे पास ऐसा कोई वो है नहीं कि जहाँ पे हम लोग बिना इस तरीके की चीज़ों को कंसीडर किए काम कर पाएँ, ठीक है? तो बस इतना ही है। एक बार और फिर से कहूँगा कि फ्यूचर ट्रेड वाला जो मैंने बताया, प्लीज़ उन जिन लोगों को भी स्पॉट स्पॉट का अंदाज़ा नहीं है, जिन लोगों ने स्पॉट ट्रेड नहीं किया है वो फ्यूचर में ना कूदें, या जिनको फ्यूचर बहुत अच्छे से नहीं आता है वो लेवरेज यूज़ करने की कोशिश ना करें। सो आज के लिए इतना ही। चैनल SUBSCRIBE कर लें, फैमिली का हिस्सा बने। Thanks for watching, see you.